पहले पेज में
इसमें लिमिट तो नहीं है कुछ?
नहीं है कोई नहीं है।
टाइम लिमिट? हम्म। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिनव Toshanshu पांडे और ज्ञानदा आईएएस की सारी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। सहज गणित सीरीज हम बात कर रहे थे विभाजकता के नियमों की। हम लोगों ने दो के विभाज-, विभाजकता, फिर चार और आठ, मतलब दो के गुण, मतलब पहाड़े में आने वाली संख्याएं, और उसके बाद में पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, इस प्रकार से विभाजकता के नियम देखे थे। आज हम देखने वाले हैं कुछ अलग, और वो क्या है देखिए, आज हम बात करेंगे विभाजकता नौ से। अब कोई भी संख्या जो है, हम लोगों ने, अ, जब अगर हम बात करेंगे, उम, वैदिक गणित की, तो वहाँ पर इसको बोलते हैं मूलांक। अगर जो है इस तरीके से देखेंगे तो क्या बात है, यहाँ कहा जाता है कि यदि आपको विभाजकता देखनी है तो आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले जो है कोई भी संख्या ले लें, एक चार दो नौ सात तीन, और इन सारी संख्याओं को आप क्या करेंगे, उनके अंकों को आपस में जोड़ देंगे। तो यहाँ पर जो है देखिए नौ सात तीन दस, नौ उन्नीस, बीस इक्कीस, इक्कीस छः चार, पच्चीस और एक छब्बीस, मतलब कुल मिला के आपको छब्बीस मिला। फिर इनको भी जोड़ देंगे तो छः और दो हो जाता है आठ। इसका मतलब ये है कि यदि इस संख्या को नौ से विभाजित किया जाए, नौ से इसको डिवाइड करें तो हमको आठ मिलेगा। अच्छा, इसका एक लॉजिक ये भी है कि हम, अ, क्या करते हैं कि पेयर्स में जो है संख्याओं का डिजिटल जो है, अ, तरीके से पेयर्स में ही जो है इनको आपस में ख़त्म करते जाते हैं। यहाँ देखते हैं सात और दो नौ होता है, यहाँ पर एक और नौ है, ये तीनों चीज़ें जो है कट जाएंगी। अब चार तीन सात और एक आठ, तो आठ हमको अभी भी फिर से divisibility के लिए मिल गया। इसका मतलब ये है कि किसी भी नंबर को अगर देखना है कि नौ से विभाजित होता है या नहीं, या फिर नौ से भाग देने में कितना बचेगा, तो हम उसके लिए यही काम करेंगे कि उसको सीधे सीधे जो है उसके अंकों को जोड़ देंगे। लेकिन ऐसा हुआ कैसे, इसके बारे में बात करने के लिए हम जो है इसके कारण के पीछे जो है जाएंगे, और यहाँ पर जो है हमको इसका कारण क्या मिलता है देखिए। हमारे पास में जो है जो नंबर्स हैं उनके लिए कुछ इस तरीके से सोचना पड़ेगा, जैसे, आ, टू नाइन फोर सेवन सिक्स। अब यहाँ पर जो है इन नंबर्स को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, यहाँ देखिए, जैसा कि हम हमेशा से करते आए हैं, इनकी जो प्लेस वैल्यूज़ है, मतलब टू इंटू एक दो तीन चार, ये हो गया, plus nine into nine into Thousand plus four into hundred plus seven into ten plus six. थोड़ा सा लॉजिक है, अलग है, लेकिन फिर भी जो है हमको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, हम ये करेंगे कि इन नंबर्स को हम कुछ अलग तरीके से लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर छः है तो इसको छः ही रहने दो, यहाँ सात गुणा दस है तो इसको हम ये लिख सकते हैं कि ये है सात गुणा नौ धन एक। अब दस को नौ धन एक तो लिख ही सकते हैं। तो इससे जो है क्या हुआ कि ये जो सात गुणा नौ जो निकलेगा यहाँ से, ये जो है पूरी तरीके से डिविजिबल है, पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा किससे, नौ से, ठीक है। लेकिन ये जो बच गया प्लस वन, तो यहाँ पर बच जाता है वन इंटू सेवन। अब यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर क्या होता है कि इसको भी हम लोग लिख सकते हैं four into ninety nine plus one. अब यहाँ पर नाइन्टी नाइन जो है कम्प्लीटली नौ के पहाड़े में आता है, वो डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ से एक फोर इंटू वन एक्स्ट्रा बच गया। यहाँ पर हम इसको nine ninety nine plus one लिख सकते हैं थाउजेंड को, और इस प्रकार से यहाँ पर नौ एक एक्स्ट्रा बच गया। और इसी तरीके से इसको लिख सकते हैं nine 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 plus one, तो यहाँ से भी जो है ये दो एक्स्ट्रा बच जाएगा, बाकी तो सारी चीज़ें डिविजिबल हो जाएंगी। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि हर एक जगह जो है नौ से divisibility की जब हम लोग चेकिंग कर रहे हैं तो ये डिजिट जो है आपस में इंटू वन होकर के बच जाते हैं और बाकी जो है नौ के टेबल में आ जाता है। और इस तरीके से जो है हमको बड़ी आसानी से क्या मिल जाता है कि ये सारे के सारे नंबर्स उसमें से जो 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 डिजिट्स बचे हुए हैं अगर हम उनको आपस में जोड़ दें, क्या क्या भैया, तो यहाँ देखिए यहाँ पर जो है दो बचा, ये कलर थोड़ा डार्क हो जाता है, हम्म, यहाँ पर दो बचा, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर नौ बचा, प्लस यहाँ पर चार बचा, प्लस यहाँ पर सात बचा और प्लस यहाँ पर लास्ट में यूनिट डिजिट का छः बचा। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखेंगे तो हमको ये समझ में आता है कि अगर इनके सारे इंडिविजुअल डिजिट्स को ही आपस में जोड़ दें तब भी हमको जो है रिमाइंडर में क्या बचेगा ये समझ में आता है। यदि रिमाइंडर ज़ीरो आता है तो वो पूरी तरीके से नाइन से डिविजिबल है, और अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हमको रिमाइंडर तो मिल ही जाएगा। अब इस तरीके से ये जो हमको हाँ इन्फॉर्मेशन मिली है इसके बेसिस में जो है आगे के कुछ हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ आ, ये वाला नंबर जो है डिविजिबल है कि नहीं। ये नंबर हम लोग थोड़ा सा नोट कर लेते हैं ताकि हमको आसानी हो देखने में। Three four six seven eight four nine five one. अब जो है हमको या तो इनके जो है सारे डिजिट्स को एक साथ जोड़ना पड़ेगा और उसके बाद में जो है हम निकाल पाएंगे इसकी divisibility, या फिर एक शॉर्टकट ये है कि जहाँ पर भी दो डिजिट्स या तीन डिजिट्स को मिलाकर नौ बनता है हम वहाँ से उसको कट करते जाएंगे। मतलब कि यहाँ पर नौ है, इसको सीधा कट करो। यहाँ देखिए चार और पाँच मिलके नौ बनाते हैं, इसको भी सीधा कट करो। आठ और एक मिलके नौ बनाते हैं, इनको भी कट करो। अच्छा, यहाँ पर जो है छः और तीन मिलके नौ बनाते हैं, इनको भी कट करो। और यहाँ पर हो गया सात और चार ग्यारह, ग्यारह को में से एक और एक को जोड़ देंगे तो हमको मिला दो। और इसका मतलब ये है कि ये नौ से डिविजिबल नहीं है, और यदि नौ से हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमको रिमाइंडर मिलेगा दो। चलिए आइए देखते हैं आगे क्या है। अब यहाँ पर जो है हमारा अगला नंबर है और ये क्या है, seven eight four nine five one six two three. फिर से divisibility देखना है और हम वही करेंगे जो पहले किया है। हम जो है सिक्स और थ्री मिला के नौ हो जाता है, यहाँ पर ये भी नौ है। उसके बाद में सात और दो मिला के नौ हो जाता है, आठ और एक नौ मिला के नौ हो जाता है, और ये पाँच और चार मिल के भी नौ हो जाता है। मतलब यहाँ पर सारे डिजिट्स जो है अल्टीमेटली जो है नौ से डिविजिबल होने के संकेत दे रहे हैं। So this number is divisible by nine. अच्छी चीज़ें हैं, जल्दी से समझ में आती हैं। अब इसके बाद में जो है हमारा ये वाला क्वेश्चन हमारे पास ऑप्शंस लेके आता है और ये क्या बोल रहा है कि अगर ये कंप्लीटली डिविजिबल हो तो least value of x, least को ध्यान देना है, ये सबसे छोटी वैल्यू के बारे में बात कर रहे हैं। One one four two four one x nine, यहाँ पर जो है ये नाइन है, इसको तो हम पहले से ही कट कर देंगे, ठीक है। ये नाइन कट कर लिए, उसके बाद में देखिए यहाँ पे चार और चार आठ और एक नौ, मतलब ये तीनों नंबर यहाँ पर से हटा देते हैं। अब हमारे पास में चार बचता है, अगर यहाँ पर पाँच और जोड़ दिया जाए तो पाँच और चार मिलके नौ बना देंगे, मतलब ये डिविजिबल हो जाएगा। और इसलिए हमारा सही ऑप्शन क्या हो गया, C is equal to five. चीज़ें जो है हमारे लिए मुश्किल नहीं है, अगर हम ध्यान दें, अगर हम चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो सारी चीज़ें आसान होती जाती हैं। चलिए आइए पढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर, और हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, अगर नौ से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर दो बचना चाहिए, तब जो है ऐसे केस में जो है x की वैल्यू बताओ, और वो भी कैसी वैल्यू, चलो ठीक है इनमें से कोई सी भी वैल्यू। तो हमारे पास है three two six six five six one x four three eight. अब यहाँ पर हमको जो है जल्दी से इस इनका जो है जो जो डिजिट्स मिलके जो है नाइन देते हैं उनको हमको यूज़ करते जाना है। आठ और एक नौ, ये नौ दे रहे हैं। उसके बाद में ये छः और तीन मिलके नौ देंगे, ये भी ठीक है। उसके बाद में देखिए चार और तीन सात और ये वाला दो मिलके हमको नौ दे देंगे, इसको भी हटा दिया गया। और अब हमारे पास में बता छः छः बारह और बारह और पाँच होता है सत्रह, सात और एक आठ होता है। अब जो है यहाँ पर जो है हमको आठ मिल गया। अब रिमाइंडर दो चाहिए तो भैया अगर मैं यहाँ पे x की वैल्यू वन ले लेता हूँ तो पूरा नंबर डिविजिबल बाई टू हो जाएगा और रिमाइंडर हमको ज़ीरो मिलेगा। लेकिन क्योंकि हमको जो है x की वैल्यू वन लेके रिमाइंडर ज़ीरो नहीं करना है, बल्कि रिमाइंडर आना चाहिए टू, तो हम यहाँ पर x की वैल्यू ले लेंगे थ्री और ऐसा करने से हमको रिमाइंडर टू मिल जाएगा। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाता है। बढ़ेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ और हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है कि divided by nine find the remainder. अब यहाँ पर रिमाइंडर निकालना है तो भाई four five seven eight nine eight nine और सेवन, यहाँ पर देखिए ये नाइन और ये नाइन, इन दोनों को तो बिल्कुल हटा दिया जाए। क्यों? क्योंकि जो है ये डिविजिबल डिविजिबिलिटी के रूल में आते हैं। चार और पाँच ये दोनों हटा दिया जाए और अब हमारे पास में दो सात हैं और दो आठ हैं। सात चौके सात चौके अट्ठाईस, उनतीस, तीस, मतलब यहाँ पर जो है थ्री ज़ीरो तीन आ रहा है। तो मतलब ये है कि हमारे पास में रिमाइंडर जो है क्या बचेगा, तीन बचेगा, and that is our answer. हमने क्या किया, सात आठ और ये आठ और ये सात सबको जोड़ के उनके डिजिट्स को जो है निकाला, लास्ट में तीस मिलता है या तीन मिलता है। ठीक है, तो बढ़ेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन क्या है, अब देखो divisibility ऑफ नाइन हम लोगों ने देख लिया है, अब divisibility बाय थ्री भी देखना है। अब यहाँ पर क्या है भैया, देखो यहाँ पर बात ऐसी है कि अगर जो है कोई नंबर जो है नाइन से डिविजिबल हो तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो थ्री से भी डिविजिबल होगा। इसका एग्जाम्पल कैसे ले सकते हैं, छः, छः जो है, सॉरी <laughs> अपोजिट हो गया, अगर कोई वैल्यू जो है वो नाइन से डिविजिबल नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। एग्जाम्पल हो गया छः, छः जो है वो नाइन से डिविजिबल नहीं है, लेकिन तीन के पहाड़े में तीन दूने छः। तो इसका मतलब ये है कि अब थ्री से divisibility के लिए हमारे पास में फिर से कोई सॉल्यूशन होना चाहिए। वो सॉल्यूशन कैसा है आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर जो है थ्री divisibility ऑफ थ्री का भी जो है जो फॉर्मूला है, जो फंडा है वो क्या है, उसके जो है sum of all the digits, मतलब उसके जितने भी अंक हैं, मान लीजिए three four nine six seven ऐसा मैंने कोई नंबर लिया है, तो मैं इनके सारे डिजिट्स को जोड़ूंगा और उसके बाद में मैं देखूंगा कि सात चार ग्यारह, मतलब इसमें दो रिमाइंडर बच रहे हैं, या three four nine six five, और इस कंडीशन में जो है क्या हो जाएगा कि यहाँ पर ज़ीरो रिमाइंडर बच रहे हैं। मैंने कैसे देखा, मैंने ऐसे देखा कि divisibility बाय थ्री देखने के लिए सारे डिजिट्स को जैसे नाइन के लिए किया था वैसे ही हम जो है सारे डिजिट्स जो है ऐड कर देंगे और उसके बाद में वहाँ से हमको रिमाइंडर का पता चलेगा। अच्छा, रिमाइंडर हो कितने सकते हैं ये देखो, अगर कोई सा भी नंबर है मैं उसको अगर तीन से डिवाइड कर सकता हूँ तो या तो कुछ नहीं बचेगा मतलब ज़ीरो होगा, या तो वन आएगा और या तो टू होगा। फिर से अगर जो है उसमें रिमाइंडर थ्री बचने की कंडीशन आती है, हम दोबारा से एक में पहुंच जाते हैं। मतलब एक रिमाइंडर के कंडीशंस को भी तो हमको ध्यान में रखना है।
आइए देखते हैं इसके रीजंस क्या हैं। अब यहाँ पर जो है क्या बोल रहा है कि हम लोग जो है पूरे के पूरे डिजिट्स को जो है इस तरीके से लिख सकते हैं नाइन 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 और ये। अब देखो हो क्या रहा है कि अगर मेरे पास में है टू फोर नाइन सिक्स, अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखो आप, तो इसको लिख सकता हूँ two into thousand plus four into hundred plus nine into ten plus six. अब मैं इसको जो है और किस तरीके से ट्रांसलेट कर सकता हूँ अपनी ज़रूरत के हिसाब से, तो मैं ये करूँगा two into ninety nine plus two into one. ये देखो नाइन्टी नाइन प्लस वन मिलके क्या हो गया, हंड्रेड हो गया। सॉरी नाइन नाइन्टी नाइन कर लेते हैं क्योंकि ये थाउजेंड है, plus four into ninety nine plus four into one. उसी तरीके से मैंने यहाँ पर क्या किया, nine into nine plus nine into one और लास्ट में कर दिया सिक्स इंटू वन। अब यहाँ पर जो है जो जो नंबर जो है आपको पूरी तरीके से थ्री से डिविजिबल नज़र आ रहे हैं वो ये नाइन नाइन्टी वाले हैं, मतलब ये पूरी तरीके से थ्री से डिविजिबल हो गया, ये पूरी तरीके से थ्री से डिविजिबल हो गया, ये भी पूरी तरीके से थ्री से डिविजिबल हो गया। बचा क्या है हमारे पास में, तो हमारे पास में बची हुई चीज़ें हैं, देखिए यहाँ पे ये टू, उसी तरीके से ये फोर, ठीक है, उसी तरीके से ये वाला नाइन और इसी तरीके से ये वाला सिक्स। तो अब हमको फाइनली जो है क्या समझ में आता है कि कोई सा भी नंबर हो उसके जो डिजिट हैं उनको सबको आपस में जोड़ दिया जाए तो हम थ्री से divisibility भी चेक कर सकते हैं। आइए एक एक करके करते हैं। यहाँ पर बताइए कि ये नंबर जो है थ्री से डिविजिबल है भी कि नहीं है। ये देखने के लिए seven eight seven four five, अब देखो ये चार पाँच पाँच चार नौ होता है, इसको तो हटा देंगे, हम लोगों ने डिजिटल सम देखा था तो ये हटा देंगे। अब इसके बाद में सात दूनी चौदह, सात के इक्कीस और एक बाईस, मतलब टू प्लस टू और मतलब ये हो जाता है फोर। और अगर मैं थ्री से डिवाइड करूँगा तो रिमाइंडर कितना आएगा, मैंने कहा फोर, मतलब यह है इसमें से थ्री निकाल दो और रिमाइंडर आ जाएगा वन। तो आपको दोनों तरीके की चीज़ें सोचने में सक्षम रहना है, दोनों तरीके की चीज़ें सोचना है। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ देख रहे हैं हम लोग कि ये क्या है, two two four five seven eight one और थ्री से divisibility देखना है। फिर से हम जो है डिजिटल सम करेंगे, हम जो भी चीज़ें दिख रही हैं पाँच चार नौ, सात और दो नौ, आठ और एक नौ और बचता है दो, मतलब ये डिविजिबल नहीं है। और यदि हम लोगों ने इसको डिवाइड करने की कोशिश की तो रिमाइंडर मिलेगा दो। चलिए बढ़ेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ और हमारा अगला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए। अगला क्वेश्चन ये बोलता है कि इसको जो है रिमाइंडर कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। अब देखिए six five six four four seven seven four x one, इसको डिवाइड करना है थ्री से। हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर जो है पाँच और चार नौ हो जाता है, तो इनको जो है डिजिटल सम करके वो सारी चीज़ें निकाल देंगे जो हमको, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर जो है छः अच्छा दो छः हैं, दो चार हैं, तो जो है हमको दस दस बीस मिल जाता है, और उस बीस में से जो है देखिए छः छः बारह और छः छः बारह और बारह चार सोलह चार बीस, और उस बीस में से, उस बीस में से टू प्लस वन करने से जो है टू प्लस ज़ीरो करने से आया टू, और यहाँ पर प्लस टू है तो सात और दो हो जाएगा नौ, और उस नौ के बाद में जो है हमारे पास में यहाँ पर बचा सात और एक्स, सेवन प्लस एक्स में हम क्या ऐसा करें कि हमारा रिमाइंडर जो है क्या आ जाना चाहिए, हमारा रिमाइंडर आना चाहिए टू, ठीक है। तो अगर मैं जो है सेवन में जो है एक्स की ऐसी कौन सी वैल्यू लूँ, अगर मैं एक लेता हूँ तो ये आठ हो जाएगा, तीन दूने छः और दो बच गया। अच्छा, अगर मैं एक नहीं लेता हूँ तो मुझे चार लेना पड़ेगा, तो सात चार ग्यारह हो जाता है, तीन तिया नौ और रिमाइंडर आएगा टू। तो मतलब x की वैल्यू अगर मैं चार ले लूँ तो मुझे रिमाइंडर मिल जाता है। हो सकता है थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप इतने समझदार तो हैं कि मेरी चीज़ें बहुत आसानी से समझ पा रहे होंगे। बढ़ेंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन कहता है कि यहाँ पर भी जो है five five nine one nine four seven x और इसको अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर एक आना चाहिए। डिजिटल सम करेंगे और वो चीज़ें डिलीट करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। ये नाइन गया, ये नाइन गया और पाँच और चार नौ हो गया। अब देखिए सात पाँच बारह और एक तेरह होता है, thirteen plus x, remainder one आना चाहिए। अगर मैं x की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो ले लेता हूँ तो चार तिया बारह होगा और रिमाइंडर एक आ जाता है, मतलब zero is the perfect choice. यहाँ से जो है ये चीज़ बड़ी आसानी से सॉल्व हो गई। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। आगे हम और भी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब इसके बाद में जो है नेक्स्ट वीडियो में क्या आने वाला है, divisibility ऑफ सेवन, इलेवन, ये सारे थोड़े डिफिकल्ट नंबर्स भी देखेंगे और फिर जो है हम अपने कंसेप्ट्स के साथ आगे बढ़ते रहेंगे। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।